असलानीकूम, जूटी अफ नैचर में खुशाम दीद, आज हम आपको मीठे के प्लांट के बारे में बताएंगे, मीठा स्वेट लाइम, वैसे तो ये प्लांट खेतों में लगाया जाता है, और मीठे की बहुत अच्छी काश्ट होती है, मीठा स्वेट लाइम जो है, ये बुखार के लिए सबसे बहतरीन चीज़ है, आपको तेज बुखार है, और किसी भी किसम का बुखार है, आपको मौसमी बुखार है, टाइफाइट का बुखार है, या मलेरिया का बुखार है, उस पे आप मीठे का जूस्की है, वो आपके ल ईभाल हैं, ओर इसके इलावा ये मैने जासे बता है कि ये खेतों में होता है, फार्मर लोग इसे खेतों में लगाते हैं और इसके बहुत अच्छी फसल होती है, ये किसम की सिकी नरस्यटी होती है और ये जो आप डेख रही इत प्लांट, इससे मैं इसकी मिखे की प्लांट इसे मैंने आप देख सकते हैं की तो नहीं देख सफिक देख सकते हैं इसकी हाइट तकरीबन चाल फिट के बराबर है अंदाजन और यह जो ब्रांच आप देख रहे हैं यह जो शूट है इसे फार्मर लोग गाड़नर इसे इस शूट को निकलते साथ प्रमूब कर देते हैं इसे काट दिया जाते है दरखतों पर से क्योंकि उनके कहने के मताबिक इसमें फ्लावरिंग और स्लोटिंग होती ही नहीं और अगर होती भी है तो बहुत कम सिर्फ फ्लावरिंग होती है इसलिए इस शूट को निकाल दिया जाता है लेकिन मैंने से नहीं निकाला ना मैंने से क्योंकि यह गंबले में गार्डनिंग एक ग्रीन भी का समा पेश करती है यह शूर्ट तो मुझे यह पसंद है इसलिए मैंने इसरे रिमोव नहीं किया आने वाली सीजन में जब यह फौदा थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो हो सकते इस पर फ्लार आएं लेकिन फिल्हाल इस कोई फ्लार नहीं आया और इसे पानी का अगर देखा जाया तो पानी मैं इसमें तीन-चार दिन बाद भी दूँ तो यह अच्छे से ग्रोव कर रहा है और डेर दो महां बाद इसमें थोड़ी सी खात दे देती हूं मैं और वो भी बहुत कम और इसकी अगर देखा जाया त तो रखा तो इसे जाता है धूप में फुल धूप में क्योंकि यह खेतों में लगाए जाना मेला पोदा है लेकिन मैंने इसे ग्रीन नेट के नीचे रखा हुए बहुत आजकल की धूप बहुत तेज है और जब थोड़ी धूप का सरकाम होता है मौसम बदलने लगता है त तो फिर मैं ऐसे ओपन धूप में रख देती है और यह यह शूट है वो यह दिखिए यह वो शूट है जो बहुत तरो ताजा है बहुत फ्रेश लेकिन मैंने इसे नहीं काटा हुए और मैंने कहा आप से यह शेयर कर दूँ नीठे का फांट तो इस वीडियो में इतना है मेलते हैं अगली वीडियो में अलाव वेश